तो चलिए एक बार याद करने की कोशिश कीजिए कि लास्ट बार जब आप छुट्टियों में गए थे तो कहाँ पे गए थे, क्या-क्या चीज़ें जो है वो आपने एंजॉय किया था, क्या-क्या चीज़ें जो है वो आपने देखा था। अगर आप लास्ट समर में मनाली गए थे तो आपको वो फीलिंग जो है वो याद आ रहा होगा, किस तरह से जो है आपने बर्फ़ में वो फीलिंग जताई थी, किस तरह से जो है इंजॉयमेंट किया था, मनाली के ठंड मौसम में किस तरह से जो है आप ट्रेवल कर रहे थे और कितना इंजॉयमेंट जो है वो आपको देखने को मिल रहा था। अगर आप दूसरी बार गए थे, तीसरी बार गए थे तो आपको वो फीलिंग आ रहा होगा कि जो पहली बार गए थे तो आपने किस तरह से एंजॉय किया था, कितना ज़्यादा बर्फ़ जो है वो गिरा था, या फिर कहीं भी दूसरी जगह जो है आप छुट्टियाँ मनाने गए थे तो आपको इस बात का अभी भी ख्याल होगा कि कैसे जो है आपने एंजॉयमेंट किया था, जाने में कितना टाइम लगा था, कैसे कैसे आप गए थे, क्या चीज़ें जो है आपने खाया था, और ऐसा भी हो सकता है कि उन चीज़ों का टेस्ट आप अभी भी फील कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें, सारी भावनाएं, सारी इमोशंस जो होते हैं एक नॉर्मल इंसान में, जो कि हमें हर चीज़ का एक्सपीरियंस लेके याद आते रहता है, ये सारी चीज़ें कैसे होता है? क्या आपने कभी सोचा है कि ये हमारा दिमाग जो है ये कैसे इन चीज़ों को याद रखता है, कैसे जो है जो हमारी मेमोरीज हैं, यादें हैं, वो कैसे बनती है, किस तरीके से दिमाग जो है इन सारी चीज़ों को बनाता है और कैसे वो टूर जो कि हम एंजॉय करके आए थे, एक अच्छा अभ्यास रहा था, एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा था, तो आपको वो चीज़ें याद करके खुशी मिलती है। लेकिन अगर एक अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा था तो वो चीज़ें याद करके थोड़ा सा दुख होता है कि उसकी जगह कुछ और कर लेते। लेकिन मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा है कि आपको ये चीज़ें इतना ज़्यादा जो फीलिंग रहता है, एक्सपीरियंस रहता है, वो दिमाग कैसे स्टोर करता है, कैसे जो है ये दास जो है वो बनता है, कैसे जब हम उसको रिकॉल करते हैं, यानी कि अभी जब मैंने आपको रिकॉल कराया तो वो चीज़ें कैसे जो है आप दोबारा से फील करते हो, क्या इमोशंस होते हैं जो इमोशंस जो है आपको यहाँ पे फील होते हुए नज़र आते हैं। आज इसी के बारे में बात करेंगे। एक नया research जो है वो निकल के आया है कि किस तरह से हमारा जो दिमाग है memories बनाता है, कैसे जो है वो memories को वापस से रिट्रीव करता है और हमें कैसे फ़र्क दिखाता है कि हम जो पहली बार गए थे तो ये फीलिंग था और जब दूसरी बार गए थे तो ये फीलिंग था। इन सब में डिफरेंस जो है ये memories कैसे बनाते हैं उन पे एक नया research आ गया है जिस पे लेके मैं आपके लिए वीडियो जो है वो आ गया हूँ। सबसे पहले बात करते हैं तो ये जो research है, ये research बहुत ज़्यादा एक डिस्कवरी हो सकता है। किस मामले में? ये उन लोगों के लिए जो कि एक अलग ही तरह के ट्रॉमेटिक Brain इंजरी जो है वो सफ़र करते हैं, या फिर अल्जाइमर डिजीज़ जिनको होती है, अल्जाइमर होती है सॉरी, और या फिर इसके अलावा जो है सिंकोफेरनिया जिनको होता है उनके लिए ये बहुत ज़्यादा जो है यूजफुल हो सकता है। अब इसमें कुछ डिजीज़ तो आप जानते हो, जैसे ट्रामेटिक ब्रेन इंजरी हो जाए, अल्जाइमर जो है आप जानते हो एक भूलने की बीमारी है, और सिंकोफेरनिया भी जो है ये भी एक भूलने की बीमारी है जिसमें आपको हेलुसिनेशन टाइप का जो है फीलिंग होता है। अब हेलुसिनेशन क्या होता है? वो होता है कि आप रियलिटी में और जो फेक वो दुनिया है उसमें आप फ़र्क नहीं कर पाते हो, यानी कि आपको पता नहीं चलता है कि अगर आप सपने देख रहे हो तो आप सपने में थे या फिर रियल दुनिया में थे, ये चीज़ें जो है आप फ़र्क नहीं कर पाते हो। तो जो ऐसे पेशेंट्स होंगे, जो ऐसे पेशेंट होंगे उनमें जो है ये बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकता है ये research. तो इसको जो है हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि research में क्या चीज़ें जो है वो कैसे काम करता है, किस तरह से जो हमारा मेमोरीज है वो फॉर्म होता है। और ऐसे वैज्ञानिकों ने पाया कि हमारे दिमाग में एक्चुअली में अगर देखा जाए तो 109 ऐसे मेमोरी सेंसिटिव न्यूरॉन्स होते हैं। न्यूरॉन्स आपको पता है कि न्यूरॉन्स देखोगे कुछ इस तरह से जो है न्यूरॉन्स हमारे बॉडी में होते हैं, जहाँ पे ऐसे जो है वो सारे जो है वो जुड़े होते हैं इस तरह से। तो ये जो न्यूरॉन्स होते हैं ये न्यूरॉन्स किस तरह से जो है वो जुड़े होते हैं, और टोटल 103 ऐसे न्यूरॉन्स होते हैं जो मेमोरी सेंसिटिव न्यूरॉन्स होते हैं, जो कि हमारे याददाश्त को कैसे बनाते हैं उसको हम लोग यहाँ पे आज देखने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आप बिल्कुल भी मिस ना करो और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो जो है मैं आपके साथ लेके आता रहूँ। सबसे पहले बात करते हैं तो ये जो डिस्कवरी है आप देखोगे यहाँ पे ये सिट्सफ्रेनिया है इसको बोलते हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले होता है एक फेज ऑफसेट। और फेज ऑफसेट क्या होता है कि हमारा दिमाग जो भी चीज़ें री एक्सपीरियंस करता है, यानी कि कोई नया चीज़ हम जो करते हैं, बार बार आप ऑफिस में काम करते हो, हर दिन एक जैसा फील नहीं होता और हर दिन आपको एक नया एक्सपीरियंस मिलता है। आपके दिमाग को वो दिन पता होता है कि कौन सा दिन जो है आपके साथ बुरा हुआ, कौन सा दिन जो है वो आपके साथ अच्छा हुआ, और ये सारी चीज़ें दिमाग अलग-अलग चीज़ों में इनकोड करके रखता है। और ये जो टाइम गैप होता है जो कि डिफ्रेंशिएट करता है कि इस टाइम पे यानी कि कल मेरे साथ ये हुआ था, आज मेरे साथ ये हो रहा है, उसके पहले दो दिन जो है इसी ऑफिस में ये हुआ था, तो इन सबको अलग-अलग एक्सपीरियंस जो करता है, अलग-अलग टाइम पीरियड पे एक ही चीज़ें जो है स्टोर करता है, वो होता है फेज ऑफसेट। यानी कि आप दो बार मनाली घूमने जा रहे हो, दोनों का एक्सपीरियंस है अलग-अलग है, आपका दिमाग केवल एक एक्सपीरियंस नहीं रखता, वो दोनों रखता है। ये जो होता है ये होता है फेज ऑफसेट। और यही चीज़ें बताता है कि जो आपकी पुरानी मेमोरीज थी और जो आपकी नई मेमोरीज है इनमें डिफरेंस क्या है। एक क्लियर एविडेंस जो है वो देता है कि पिछली बार ये हुआ था, इस बार ये हो रहा है, पिछली बार आप इनके साथ घूमने गए थे और इस बार आप इनके साथ घूमने जा रहे हैं। तो ये चीज़ें जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और इसी को बोलते हैं फेज ऑफसेट, जो कि हमारे दिमाग बिल्कुल अलग-अलग इनकोड करके रखता है। अब बात करते हैं कि हमारा दिमाग जो ये चीज़ें इनकोड करता है कैसे करता है, जो ये memory फॉर्म करता है कैसे करता है।
अब हमारे दिमाग में स्टडी में ऐसा पाया गया कि जो 103 ऐसे सेंसिटिव न्यूरॉन्स हैं जो कि हमारा जो brain हिपोकैम्पस है और एथर्नल कॉर्टेक्स है, इसके जो सेंसिटिव न्यूरॉन्स होते हैं इनका जो रेट होता है ये इंक्रीज कर जाता है जब भी ऐसी कुछ memory जो है वो सक्सेसफुली इनकोड होता है। और ये पोर्शन आपके दिमाग में कहाँ होता है कि आपका दिमाग जो है बनावट कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये देखोगे जो ये वाला है यहाँ पे सेरेब्रम होता है जो कि आपका सबकॉन्शियस माइंड होता है। उसके ऊपर वाला जो पोर्शन है यहाँ पे ये देखोगे, ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे, ये वाला जो पूरा पोर्शन है, ये वाला जो आपको देखने को मिल रहा है ये पोर्शन है हिपोकैम्पस। और इसके अलावा ये है एटर्नल कॉर्टेक्स, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो यहाँ से देखने को मिल रहा है ये जो है आपको एटर्नल कॉर्टेक्स है। और ये memory मिलके जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो है आपको देखने को मिल रहा है, तो ये memory जो मिलके ये क्या करते हैं कि आपके जो भी एक्सपीरियंस होता है उसको इनकोड करते हैं। इनकोड करने के मतलब उसको स्टोर करते हैं। यहाँ पे 113 ऐसे न्यूरो, एक सौ, सॉरी, ये वन जीरो थ्री ऐसे न्यूटन होते हैं, 103 ऐसे न्यूरॉन होते हैं जो कि इन सारी चीज़ों को इनकोड करते रहते हैं। इनकी जो इंक्रीजमेंट है, रेट ऑफ एक्टिविटीज़ है वो बढ़ जाता है। जिस तरह से ये एक्टिव होते हैं उसी हिसाब से ये सक्सेसफुली इनकोडिंग जो है वो करते रहते हैं। अब जब भी आप इन यादों को याद, याद करते हो, विजुलाइज करते हो, यानी कि अभी भी आप इस वीडियो को देख रहे हो, आप किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हो जो कि आपकी लाइफ में पहले चीज़ें हो रखा है, तो उस समय भी ये न्यूरॉन्स जो है वो काम कर रहे हैं। और ये न्यूरॉन जो है उस चीज़ को जो ये बहुत पहले इनकोड कर चुके थे उसको डिसाइफर करने में, उसको डिकोड करने में, यानी कि उसको दोबारा रिकॉल करने में ये न्यूरॉन जो है वो काफ़ी कार्यरत होते हैं। और यही वो न्यूरॉन्स होते हैं जो कि यहाँ पे आपको इन सारी चीज़ों को जो है विजुलाइज कराते हैं कि ये चीज़ें आपने फील किया था और यही चीज़ें जो है आपने एक्सपीरियंस किया था। अब बहुत सारे केस में ऐसा होता है कि धीरे धीरे जैसे जैसे एज होते जाता है, अल्जाइमर के केस में क्या होता है कि जैसे जैसे एजेस होते जाता है आपकी जो ये यादें हैं धीरे धीरे धुंधली पड़ती जाती हैं। धीरे धीरे जो है इन memory से, इन न्यूरॉन को डैमेज होने से धीरे धीरे वो यादें जो है वो धीरे धीरे आपके दिमाग से उड़ती जाती है। अब कोई ट्रिप आपने 10 साल पहले किया था तो आप उसे उतनी अच्छी तरीके से विजुलाइज नहीं कर पाओगे जितनी अच्छी तरीके से आपने जो लास्ट ईयर किया था उसको विजुलाइज कर पाओगे। अब कोरोना की कंडीशन जो लास्ट ईयर आपने देखा था उसको आप अभी से पूरा जो है याद कर पाओगे, लेकिन आज से 20 साल बाद, 15 साल बाद जो है वो सिचुएशन उतने हिसाब से जो है वो नहीं रहेगा कि कब आपने जो है वो गेट से निकल के और थाली बजाना शुरू कर दिया। ये चीज़ें जो है आप अभी विजुलाइज कर पाओगे, लेकिन 20 साल बाद शायद बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो कि इन सारी चीज़ों को रिकॉल कर पाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे तो ऐसे एक्टिविटीज़ में जो हिपोकैम्पस होता है, इस एक्टिविटीज़ में जो सिकिज़ोफ्रेनिया होता है, यानी कि एक ऐसा कंडीशन जहाँ पे आदमी जो हेलुसिनेशन होता है या जो मेमोरीज होता है उनमें अलग-अलग जो है वो डिसाइफर नहीं कर पाता, डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता कि कौन सा जो है वो रियल वाला है और कौन सा जो है वो अलग ही एक बनावटी दुनिया है। तो इन सारों में जो है ये चीज़ें जो है वो आपको ये जो हिपोकैम्पस के न्यूरॉन्स होते हैं, ये वाले जो न्यूरॉन्स होते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका जो है वो निभाते हैं। और ये research ऐसी बहुत सारी बीमारियों पे जो है वो काम कर सकता है, बहुत सारी ऐसी बीमारियों से जो है वो मदद कर सकता है जिसमें जो है ये सारी चीज़ें जो है वो देखने को मिलते हैं, जैसे अल्जाइमर के केस में हो गया या हेलुसिनेशन के केस जो होता है, तो या फिर जो अलग अलग जो जैसे एपिलेप्सी का केस जो होता है, तो उन सारे केसों में जो है ये बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकता है। तो होप सो कि ये research जो है आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आप बिल्कुल भी मिस ना करो। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।